हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel doctor Manoj Singh channel. बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त होने वाला है। देखिए, इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो बना के दिया है जिसमें मैंने बताया है कि ETF में S.I.P नहीं, Smart S.I.P करो। ये वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो देखिए, इसमें मैंने आपको बताया कि अगर आप इस स्ट्रेटजी का प्रयोग करते हैं तो आपका पैसा जो है बहुत ही जल्दी डबल हो जाएगा। और मैंने इस वीडियो में भी आपको बताया कि इस मेथड पे मेरे कई सारे वीडियो आने वाले हैं, तीन से चार वीडियो। तो इसमें तो आपको मैंने इस वीडियो में आपको एक इंडिकेटर लगा के बताया था कि उस इंडिकेटर के थ्रू आप Smart S.I.P करके पैसे को कैसे बहुत ही जल्दी डबल कर सकते हैं और investment करने की आप रणनीति बना के बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त रिटर्न वहाँ से बना सकते हैं। आज का वीडियो जो होने वाला है, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा मैथ का जो है कैलकुलेशन करना है और उसके अनुसार आपको ना कोई टेक्निकल देखना, ना फंडामेंटल देखना, ना किसी इंडिकेटर का यूज़ करना। बहुत ही सिंपल है दोस्तों। आप बस एक बार अगर आपने समझ लिया तो आप investment में अपने चार चांद लगा सकते हैं। अगर आप ETF में investment करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप बहुत ही आसानी से पैसे को डबल कर पाएंगे और आप जो है अपना जो भी investment है उसको इतना बेहतरीन और ज़बरदस्त एवरेज कर पाएंगे बहुत ही शानदार तरीके से। तो चलिए हम स्ट्रेटजी पर चलते हैं। इसके लिए मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ। देखिए, ये मैंने निफ्टी बीज का चार्ट खोल रखा है, ठीक है सर। निफ्टी बीज ये ETF है, ये निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स पे काम करता है और इसमें पचास टॉप क्लास कंपनियां जिनका मार्केट कैप बहुत ही हाई है, ठीक है सर, जो निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स में शामिल है। चौदह अलग अलग सेक्टरों में पैसा लगेगा, पचास कंपनियों में पैसा लगेगा निफ्टी फिफ्टी का। और ये ETF है, यानी कि एक्सचेंज पे ट्रेड होता है। आप इसे कभी भी बाय कर सकते हैं, कभी भी सेल कर सकते हैं। क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो वीडियो को पहली बार देख रहे होंगे, तो उनके लिए ये सारी चीज़ें बताना ज़रूरी है। ETF है ये शेयर के जैसा, बिल्कुल आप इसको बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, लेकिन इसमें सेफ्टी जो है वो बिल्कुल mutual fund वाली है, ठीक है सर। तो ऐसे करके लगभग आप देखेंगे एनएससी पे अगर आप जाके देखेंगे तो दो सौ ETF लगभग आपको दिखाई देंगे, जबकि उससे ज़्यादा भी हैं। तो दो सौ ETF में आप जो भी आपको अच्छा लगता है, मैं निफ्टी फिफ्टी का एग्जांपल लेके चल रहा हूँ, आप किसी और में भी अगर investment करना चाहते हैं तो किसी में भी कर सकते हैं। C P S C, bank bees, P S U bank bees, silver, gold, मोन हंड्रेड, मोन क्यू फिफ्टी, अल्फा, smart beta, तो इस टाइप के ETF में भी अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो कोई सा भी चुन सकते हैं। लेकिन मैं आपको बिल्कुल सिंपल ट्रिक बताऊंगा। आप अगर किसी भी ETF में S.I.P करना चाहते हैं तो आप नॉर्मल S.I.P करेंगे तो आपको वही रिटर्न दिखाई देंगे जो लगभग इस पे आपको बनेंगे, है ना। तो अगर वो भी आप लमसम करेंगे तब आपको ये पूरे पूरे रिटर्न मिलेंगे जो चौबीस परसेंट दिखा रहा है ना, ये यहाँ से आप देखेंगे कि यहाँ से ये एक साल के रिटर्न चौबीस प्रतिशत के आसपास दिखा रहा है, यानी चौबीस पॉइंट पैंतालीस परसेंट के रिटर्न दिखा रहा है। तो अगर आपने एक साल पहले इसमें लमसम किया होता तो उस पर तो आपको ये रिटर्न मिलता, लेकिन अगर आपने इसमें S.I.P करी होती, ठीक है सर, S.I.P का मतलब है सिस्टमेटिक investment प्लान, अगर आपने वो किया होता इसके अंदर, किसके, निफ्टी फिफ्टी के अंदर, ठीक है, निफ्टी बीस के माध्यम से, तो आपको जो रिटर्न मिलते हैं वो इतने नहीं मिलते। क्यों? क्योंकि आपका पैसा यहाँ भी लगता और आपका पैसा यहाँ भी लगता टॉप लेवल पे। आपने चाहे उसे मंथली बेसिस पे किया होता, वीकली बेसिस पे किया होता, किसी भी तरीके से किया होता, तो आपको ये रिटर्न नहीं दिखते, क्योंकि आपका जो एवरेज प्राइस है वो काफ़ी ऊपर रहता। ठीक है सर, तो आप अपने एवरेज प्राइस को नीचे कैसे लेके जा सकते हैं और इसी के साथ साथ अच्छे रिटर्न आप कैसे बना सकते हैं Smart S I P के थ्रू। ठीक है सर, तो आपको करना क्या है, मैं मान के चलता हूँ कि आपको जो है मंथली किसी भी ETF में पाँच हज़ार रुपये का investment करना है। ठीक है सर, और investment जो है वो S.I.P के माध्यम से करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। उसमें आपका हर मार्केट की कंडीशन में आपका पैसा लगेगा। जब मार्केट अपने टॉप लेवल पर खड़ा होगा तब भी आपका पैसा लगेगा, मार्केट अपने बॉटम पे होगा तब भी आपका पैसा लगेगा। तो उससे जो आपका एवरेज प्राइस है वो बहुत सही जगह आ जाएगा और जब भी मार्केट चलेगा तो आपको अपना जो रिटर्न है वो एवरेज रिटर्न से ज़्यादा दिखाई देंगे। ठीक है सर, तो आप, मैं मान के चलता हूँ कि आप पाँच हज़ार रुपये मंथली की किसी भी ETF में S.I.P करना चाहते हैं। ठीक है सर, तो नॉर्मल S.I.P में क्या होता है कि आप हर मंथ एक डेट सिलेक्ट कर लेते हैं किसी मंथ की, उस डेट को आपका पैसा यहाँ पे कट जाता है S.I.P के रूप में। ठीक है सर, तो आप यहाँ पे डेट ही सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन करेंगे क्या कि जिस डेट को आपने सिलेक्ट किया हुआ है, मान लीजिए आपने चुना कि मुझे मेरा पहली तारीख में SIP कट जाए, ठीक है सर, तो पहली तारीख में आपका S.I.P का जो अमाउंट है वो कट जाएगा। लेकिन आपको वहाँ पे थोड़ी सी स्मार्टनेस दिखानी है, क्योंकि आप Smart S I P का मेथड यूज कर रहे हैं और इस मेथड को यूज करने में कुछ भी नहीं करना, आपको एक सिंपल सा कैलकुलेशन करना है जो कोई भी कर सकता है। देखिए, आप investment को या ट्रेडिंग को जितना सिंप्लीफाई रखेंगे उतने आपके रिटर्न बहुत बेहतर बनेंगे। अगर आप 10 तरीके के इंडिकेटर डाल देंगे और 10 तरीके के अगर आप क्राइटेरिया लगा देंगे उसमें investment में या स्विंग ट्रेडिंग में, तो आपकी एंट्रियाँ बहुत कम बनेंगी या सारे क्राइटेरिया पूरे ना हो पाए तो आप जो है बाज़ार से बाहर ही रह जाएँ। तो इसलिए जितना सिंपल रखेंगे उतने बेहतर रिटर्न बनेंगे, आपकी एंट्री टाइम पे होगी और बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है। आपको करना क्या है, आपने पहली SIP डाल दी किसी भी अमाउंट पे, ठीक है सर, पहली आपकी कट गई, पाँच हज़ार रुपये आपके निफ्टी फिफ्टी में निवेश हो गए निफ्टी बीस के थ्रू या किसी भी और ETF में हो गए, है ना। अब बहुत सारे लोग कहेंगे सर मेरे पास तो तीन हज़ार ही है, मैं तीन हज़ार का निवेश करना चाहता हूँ या दो हज़ार का। तो आप जितना भी करना चाहते हैं, चाहे आप तीन डालते हैं, पाँच डालते हैं, पंद्रह डालते हैं, पचास डालते हैं, बीस डालते हैं, आप जितना भी S.I.P का अमाउंट फिक्स रखते हैं उसमें आपको छोटा सा कैलकुलेशन लगाना है। और आपने ये कैलकुलेशन लगाया तो यकीन मानना जब भी आपका मार्केट गिरा हुआ होगा, किसी भी ETF का प्राइस गिरा हुआ होगा, तो वहाँ पे आपका बहुत ज़बरदस्त investment होगा और जब मार्केट हायर लेवल पे होगा तो आपका investment कम होगा। तो इसका मैजिकल ट्रिक देखिए क्या है इस S.I.P method का, जिसको हम Smart S I P method कहते हैं, और ये जो है इसका सेकंड वीडियो है। ठीक है सर, तो आपको करना क्या है, आपने पहला इंस्टॉलमेंट डाल दिया, यानी कि पहली S.I.P आपने पाँच हज़ार रुपये की कर दी। अब अगले S.I.P डालने से पहले आपको देखना है कि अगर ये ETF, अगर ये ETF में वन परसेंट की तेज़ी है, कितने की, एक परसेंट की मान के चलता हूँ, किसी भी ETF में, किसी में भी आप निवेश कर रहे हैं, अगर उसमें एक प्रतिशत की तेज़ी है, तब आपको क्या करना है, तब इस जो आपका investment अमाउंट है यानी कि फाइव थाउजेंड, इसका दस परसेंट आपको इसमें से क्या कर देना है, घटा देना है। कितना, ध्यान से सुनिए, दस परसेंट क्या करना है, दस परसेंट, ठीक है। तो दस परसेंट घटाएंगे कितना होगा, लगभग पाँच सौ रुपये होगा, ठीक है सर। दस परसेंट पाँच हज़ार का कितना हो गया, पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो जो भी आपका S.I.P अमाउंट है उसमें से पाँच सौ रुपये आपको कम कर देने हैं और आपको निवेश करने हैं फिर पैंतालीस सौ रुपये, ठीक है सर। अब बहुत सारे लोगों के यहाँ पे भी कमेंट हो सकते हैं कि मार्केट अगर दो परसेंट गिरा है तो, तो सर आप जो है बीस परसेंट कम कर दीजिए। कितना, बीस परसेंट, जो कि आपका बनेगा चार हज़ार रुपये, ठीक है सर। कितना बनेगा, फोर के, यानी कि चार हज़ार रुपये। तब आपको निवेश चार हज़ार रुपये करना है। अब यही कंडीशन हो सकती है, ये तो मैंने बताया कि मार्केट अगर चढ़ा हुआ है तब आपको ये करना है, और मार्केट अगर गिरा हुआ है तब आपको इसका उल्टा करना है। वो क्या करना है कि मार्केट अगर एक परसेंट तेज़ है, आपके निवेश से एक प्रतिशत ऊपर की तरफ चला गया है, ठीक है, या एक परसेंट की तेज़ी है, तब आपको क्या करना है कि इसमें से जो है वही दस परसेंट बढ़ा के निवेश करना है, है नहीं। आपकी अगर S.I.P पाँच हज़ार रुपये की हो रही है और मार्केट में अगर क्या है, क्या बताया मैंने, मार्केट में अगर एक परसेंट की गिरावट है तो आपको क्या करना है, फिर S.I.P आपको पचपन सौ रुपये की करनी है, ठीक है सर। मार्केट में दो परसेंट की गिरावट है, आपको S.I.P जो है छः हज़ार रुपये की करनी है, क्योंकि बीस परसेंट बढ़ाना है। तीन परसेंट की गिरावट है, आपको S.I.P साढ़े छः हज़ार रुपये की कर देनी है। तो आपको देखना हुआ है प्रत्येक एक प्रतिशत के पीछे आपको दस परसेंट का अपने investment का या तो बढ़ाना है या घटाना है। अब बढ़ाना कब है, जब मार्केट गिरा हुआ है, ठीक है, और घटाना कब है, जब मार्केट ऊपर की तरफ है। तो इससे होगा क्या, जो भी आपका एवरेज प्राइस है वो बहुत ही बेहतरीन जगह पे आ जाएगा और आपको जो नॉर्मल रिटर्न बन रहे हैं इनसे कई बेहतर रिटर्न आपको मिलेंगे और बहुत ही शानदार रिटर्न मिलेंगे। तो एक बार मैं समराइज़ कर देता हूँ आपको कि अगर आपका निवेश जो भी है, चाहे आपका निवेश दो हज़ार है, अब जिसका दो हज़ार है तो भैया दस परसेंट कर लो, उसका दो सौ रुपये जो है कम या ज़्यादा होगा, ठीक है, एक परसेंट पे, दो परसेंट पे आपका जो है चार सौ रुपये कम या ज़्यादा होगा। ऐसे जिसका तीन हज़ार है उसका तीन सौ रुपये कम होगा एक परसेंट पे, दो परसेंट पे छः सौ रुपये कम या ज़्यादा होगा। तो जो भी आपका निवेश है उससे कैलकुलेशन कर दीजिए कि मार्केट जब भी एक परसेंट अप या डाउन है तो आपको इस मेथड से जो है निवेश करना है उसमें, यानी कि अगर ऊपर है वो तो उसमें से एक, एक परसेंट ऊपर है तो दस परसेंट आपको जो है उसमें घटा के निवेश करना है, और एक परसेंट अगर डाउन है तो अब आपको उसमें बढ़ा के निवेश करना है। एक परसेंट हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, पाँच हो सकता है, कितना भी हो सकता है। तो इससे होगा क्या कि जब मार्केट अपने नीचे की तरफ आ रहा होगा, ठीक है, तब आपका पैसा यहाँ पे क्या लगेगा, आपका जो S.I.P का अमाउंट है वो लगेगा ज़्यादा, ठीक है सर। अब आप तो बोलोगे सर कि मैंने तो पाँच हज़ार रुपये फिक्स ही कर रखा है, इसमें कमियाँ ज़्यादा क्यों करूँ, तो किसी मंथ कम करेंगे सर तब भी तो आपका पैसा बचेगा, वो पैसा उठा के उस समय डाल दीजिए जब मार्केट गिरा हुआ है, ठीक है सर। जब आप बढ़ते हुए मार्केट में कम पैसा डाल रहे हैं तो आप गिरते हुए मार्केट के लिए उसे सुरक्षित रखिए, किसी और ETF में डाल दीजिए। मैंने बहुत सारे ETF आपको बता रखे हैं जिन जो बॉन्ड में निवेश करते हैं, आप उसमें निवेश करके रखिए, जब भी आपको मौका लगे आप डालिए, आप अपने बैंक अकाउंट में रखिए, जब भी आपका मौका लगे। बहुत सारे मौके देगा आपको कि आपके पास पैसा कम पड़ जाएगा, मार्केट में माल की कोई कमी नहीं है, आप कितना भी खरीद सकते हैं, ठीक है सर। और जब मार्केट ऊपर की साइड भाग रहा होगा तब आपका पैसा क्या लगेगा, कम लगेगा, यानी कि आपको कम निवेश करना है। तो यहाँ पे ना तो आपको कोई एक्सेल सीट का प्रयोग करने की आवश्यकता है, ठीक है सर, ना कोई इंडिकेटर देखने की आवश्यकता है, ना कोई चार्ट देखने की आवश्यकता है, बस आपको प्राइस देखने की आवश्यकता है। प्राइस तो आप देख ही सकते हैं अपने investment के, और जिस ETF में भी आप निवेश कर रहे होंगे उसके प्राइस देख सकते हैं। तो वहाँ से प्राइस देख के आपको सिंपल सा कैलकुलेशन करना है कि अगर जिस भी इंस्ट्रूमेंट में आप निवेश कर रहे हैं अगर वो एक प्रतिशत गिरा हुआ है तो आपको पैसे जो है अधिक लगाने हैं। आपको उल्टा करना है, देखिए जब वो गिरेगा तो पैसे आपको अधिक लगाने हैं, जब बढ़ेगा तो पैसे आपको कम लगाने हैं। तो इससे होगा क्या, आपका प्राइस जो एवरेज प्राइस नॉर्मल में अगर यहाँ पे भी आ रहा है ना चार्ट पे, तो आपका ये धीरे धीरे नीचे की तरफ खिसकता रहेगा, क्योंकि आपका गिरते हुए मार्केट में पैसा अधिक लगेगा, बढ़ते हुए मार्केट में कम लगेगा। सिंपल कैलकुलेशन है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है इसके अंदर, कुछ भी नहीं है। अगर आप निवेश करना चाहते हैं, किसी भी इंस्ट्रूमेंट में निवेश करना चाहते हैं, चाहे आप किसी भी सेक्टर के ETF में निवेश करना चाहते हैं, चाहे वो IT हो या वो सीपीएससी हो या बैंक हो, फाइनेंस हो या जो है निफ्टी फिफ्टी का ETF हो, मोन हंड्रेड हो, आप किसी में भी निवेश करना चाहते हैं, सिंपल सा ट्रिक अपनाइए, बहुत ही बेहतरीन और सॉलिड रिटर्न आपको मिलने वाले हैं। अपना खुद का एनालिसिस कीजिए कि वाकई में ये ट्रिक काम करेगी क्या, अपना खुद का एनालिसिस कीजिए, रिसर्च कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछिए कि ऐसे ऐसे मार्केट कंडीशन में हम पैसा लगाएंगे तो हमारा पैसा वाकई में ज़्यादा बनेगा या नहीं बनेगा। और दोस्तों अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप इस, इस स्ट्रेटजी के थ्रू कर सकते हैं, आप अपना investment भी इसी स्ट्रेटजी के थ्रू कर सकते हैं। स्विंग ट्रेडिंग की बहुत सारी स्ट्रेटजियाँ मैंने आपको साथ साझा की हुई हैं, जिनका पूरा का पूरा एक प्लेलिस्ट मैंने बनाया है। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, वहाँ से जाके देख सकते हैं। बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने आपको स्ट्रेटजियाँ साझा की हैं, जो कि लाखों रुपए के पेड कोर्सेज में सिखाई जाती हैं। वो आपके लिए बिल्कुल फ्री है, वहाँ से जाके एक बार प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए। और दोस्तों ये सारा काम करने के लिए ना आपको एक डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट लगेगा। अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त डिस्काउंट वो करके मैंने लिंक अवेलेबल कराए हुए हैं आपके लिए। वहाँ से जाके फ्री ऑफ कॉस्ट अपना डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं, ज़बरदस्त और शानदार ब्रोकर के साथ। तो दोस्तों ये था वीडियो नंबर दो Smart S I P आप कैसे कर सकते हैं, एक नॉर्मल SIP से Smart S I P SIP में आपको क्या फ़ायदा रखने रहने वाला है, आपको समझ में आया होगा मैं उम्मीद करता हूँ। और दोस्तों अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ, नियर के साथ, डियर के साथ, फैमिली के साथ। आप किसी के साथ भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं अगर वो investment करना चाहते हैं या स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बगल में जो घंटी का आइकन है उसे हिट करके रखिए, ऑल पे सेलेक्ट करके रखिए ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे, आप कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएँ। इसी के साथ दोस्तों मिलता हूँ एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।